How to install Instagram in your laptop and PC आज के वीडियो में इस मेथड को किस तरीके से अप्लाई करना है और किस तरीके से आप Instagram को अपने laptop and PC में इंस्टाल करके यूज कर सकते हैं यही में आपको बताने वालो अगर आपको नौरमली आपको पता है कि Instagram अप्लिकेशन क्या है किस तरीके से वर्क करता है तो यहां पर लेकिम प्रॉब्लम यह है कि यह जो Instagram अप्लिकेशन है only for Android users के लिए available है Android mobile के लिए यह available है इसका PC में कोई भी वर्जन अभी तक आया नहीं है but still आप Microsoft Store से इस Instagram अप्लिकेशन को अपने लाप्टॉप में इंस्टॉल कर सकते है बट इसके लिए आपको पे करना होगा amount यह इसके अलब और कोई भी option नहीं कि आप फ्री में इस अप्लिकेशन को इंस्टॉल कर सकते है बट यहाँ पर यह पॉसिबल है अगर आप बिना को अपने लाप्टॉप में इंस्टॉल करना चाहते है तो यहाँ पर मैं आपको एक method बता हूंगा जिसकी help से आप इसे install कर सकते हैं तो इंस्टाग्राम अप्लिकेशन को इंस्टॉल करने से पहले यहाँ पर आपको अपने लाप्टॉप में इंस्टॉल करना होगा blue stack application blue stack application normally यह एक android emulator है जो android की application को आपके PC में install करने के लिए allow करता है इसकी help से आप android की कोई भी application को अपने laptop and PC में use कर सकते हैं वो भी completely free तो पहले आपको इस blue stack application को अब इसके official website से download करना होगा और download करने के बाद फिर इस application को आपको open करना होगा अब यह कितना time लेता है installation में यानि कि यह कितना time लेता है यह किस तरीके से work करता है फास्ट करता है slow करता है यह पूरा का पूरा डेपेंड करता है आपके laptop के performance के बास आपको lag देखने को मिलेगा, minimum 8GB का आपका RAM होना चाहिए, laptop का तो ही आप इसे proper use कर पाएंगे, अब यहाँ पर फिर आपको Play Store application default base पर इसमें मिल जाता है, BlueStack application में, simply आपको Play Store application open करना है, और वहाँ पर आपको Instagram search करना है, और फिर आप Instagram यहाँ से download कर पाएंगे, just like this, फिर वस उसके बाद यहाँ पर आपको Instagram open करना है, और अपना registration sign up का process complete कर लेना जो मैंने already complete कर दिया है, और फिर आपका Instagram यहाँ पर open हो जाएगा, तो जिस तरह के से फिर आप अपने Android में Instagram को use करते हैं, उसी तरह के से आप इस BlueStack application का use करके भी अपने laptop and PC में Instagram को use कर पाएंगे, just like this, मैं हमेशा इसी method का use करता हो, Instagram को अपने laptop में use करने के लिए, so this will help you in 2020 and in feature as well, I hope you like this information, thanks for watching.